और कुछ करें या न करें, हरियाली तीज पर पति के सुख सौभाग्य के लिए यह तीन काम अवश्य कर लें। इन तीन कामों से आप देखेंगे कि पति के साथ आपका रिश्ता मजबूत होता है, आप सदा सुहागन बनती हैं। क्योंकि तीज का एक नियम होता है कि इसमें भगवान भोलेनाथ से अधिक माता पार्वती का पूजन होता है। माता पार्वती जो कि अखंड सौभाग्य देने वाली देवियों में सबसे ऊपर आती हैं, तो माता पार्वती का हर सुहागन स्त्री बिना व्रत भी आराधना पूजा कर सकती है। और एक आवश्यक चीज़ है जो कि अवश्य आपको चढ़ा लेना है। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhana Pandey Marg Darshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करने वाली हूँ hariyali teej 2023 के बारे में। हरियाली तीज इस बार कब पड़ रही है? तो 19 अगस्त को हम हरियाली तीज का पर्व मनाएंगे। हरियाली तीज देखिए वैसे तो हर स्थानों पर नहीं मनाई जाती है, लेकिन ये तीज बहुत सारे स्थानों पर मनाई जाती है। कुछ स्थानों पर इस तीज का कोई चलन नहीं है, बल्कि इसके स्थान पे हरियाली तीज के जगह हरितालिका तीज मनाई जाती है। तो चलिए, अगर आप व्रत रखते हैं, आपके यहाँ ये व्रत होता है, व्रत के नियम फॉलो कीजिए। नहीं होता है तो आप कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें बता दो। तो आज की तीज छोड़िएगा मत, क्योंकि सावन और भाद्रपद दोनों ही महीने की तीज बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो इस तीज पे आपको क्या करना है, कैसे करना है, पूरी वीडियो ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। बहुत महत्वपूर्ण आज का उपाय और महत्वपूर्ण चीज़ें आज को आज इस वीडियो में आप जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिए, चैनल को भी साथ साथ सब्सक्राइब करिएगा। हरियाली तीज के दिन आप लोग सुबह सवेरे जग जाइएगा। जो व्रतधारी हैं उनके लिए थोड़ा सा ये नियम जान लीजिए। और इस व्रत में भी सरगी ली जाती है, तो सरगी लेने का समय कब है? तो लगभग जो है वो आप ढाई से तीन, अधिकतम साढ़े तीन के बीच आप अपनी सरगी ले लीजिए। सरगी में अन्न वगैरह का नहीं लिया जाता है, बस साधारण फल फूल ये सब चीज़ें ली जाती हैं, बाकी बाकी सरगी में अनाज नहीं लिया जाता है। और हाँ, यदि आपके यहाँ ये नियम है कि आप लोग सरगी में अनाज इत्यादि का सेवन करते हैं तो आप कर लीजिएगा। हम लोगों की तरफ इस तरह का कोई चलन नहीं है। आपके यहाँ जो परंपरा हो उसका निर्वाह अवश्य कर लीजिएगा। अब सुबह सवेरे नहा लीजिए, साफ सुथरे वस्त्र पहन लीजिए। वैसे तो इस पूजा में जो लोग व्रत रखते हैं उनको हरतालिका तीज की भांति नए वस्त्र धारण करना विशेष शुभ होता है, लेकिन कोई भी साफ सुथरा वस्त्र धारण किया जा सकता है। इसके बाद शाम को प्रदोष काल में भोलेनाथ की पूजा होती है। तो प्रदोष काल में आप किसी भी शिव मंदिर जाइए और घर पे भी आप ये पूजन कर सकते हैं। भोलेनाथ की विशेष पूजा आराधना करने के बाद आप अपनी पूजा जो है वो संपूर्ण कर सकते हैं। संपूर्ण करने में आपको माता पार्वती को सिंदूर, लाल चूड़ियाँ इत्यादि ज़रूर चढ़ानी है। और कुछ लोग जो है इस व्रत को जल और फल लेकर के रखते हैं और कुछ लोग निर्जला निराहार रखते हैं व्रत। अगले दिन सूर्योदय से पहले इस व्रत को तोड़ लेते हैं। तो जैसी आपकी पारिवारिक परंपरा हो उस अनुसार इस व्रत को धारण करिएगा। अब चलिए मैं विशेष उनके लिए बता देती हूँ जो व्रत नहीं धारण करते हैं।
तो देखिए, व्रत नहीं धारण करने का ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि हम आज के दिन इतना शुभ दिन को छोड़ दें, क्योंकि देखिए हरियाली तीज वैसे ही बहुत ज़्यादा पवित्र और पावन महीना सावन कहा जाता है। सावन के शुक्ल पक्ष के तृतीया तिथि को हरियाली तीज हम मनाते हैं और साथ साथ आज बुधादित्य योग भी है, तो बुधादित्य योग भी है और हरियाली तीज भी है, तो अद्भुत संयोग है। ऐसे में क्या करना है, हर सुहागिन स्त्री थोड़ा सा मेहनत प्रयास कर लें और क्या करना है वो बताती हूँ। आप सुबह या शाम कभी भी माता पार्वती के मंदिर जाइए। यदि आपको अपने यहाँ इलाके में गुझिया मिल जाती है, क्योंकि इस तीज में गुझिया चढ़ाने का बहुत महत्व है, तो आप गुझिया ले लीजिए और साथ साथ लाल कपड़े में कुछ श्रृंगार सामग्रियाँ बांध दीजिए। क्या क्या, तो देखिए लाल कपड़े में थोड़ा सा लाल चूड़ी बांध दीजिए, सिन मतलब पांच सामग्री ज़रूर होनी चाहिए सिहाग सुहाग की, वो बांध करके माता पार्वती जी के मंदिर चढ़ाइए। और हाँ, ये सुहाग सामग्री कुंवारी लड़कियां भी चढ़ा सकती हैं मनवांछित वर के लिए चढ़ा करके। और इसे क्या करना है, ले आकर के किसी भी बड़ी उम्र की सुहागिन महिला को दे करके और आपको आज के आज पैर छूना है। तो ये काम आप सुबह कर सकते हैं, पूरे दिन में कभी भी किया जा सकता है ये उपाय। ये उपाय यदि आप पीरियड में हैं तो आप किसी से भी आप मंदिर भेज दीजिए, माता पार्वती से स्पर्श करा दें। इसके बाद आप किसी भी सुहागिन महिला को दे करके और आप पैर छू सकती हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण और बहुत उपयुक्त है ये उपाय। देखिए, कहा जाता है ना कि सुहागिन महिला के सुहाग सामग्री देकर पैर छूने से भी हमारे सुख सौभाग्य में वृद्धि होती है और मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। यदि पति के साथ नहीं बनता है तो उसमें थोड़ा काजल ज़रूर डाल लीजिएगा आप, जो पांच सामग्रियाँ हैं ये कर लीजिएगा। एक चीज़ और ध्यान रखना है, आज के दिन यदि आपके यहाँ गुजिया नहीं मिलती है तो कुछ भी मीठी चीज़ आप घर में बनाएं या फिर बाहर से भी खरीद कर आज लोग चढ़ाते हैं। तो हमारे यहाँ यही परंपरा है कि बाहर से भी खरीद कर आज माता पार्वती को चढ़ाया जाता है, तो ये कर लीजिएगा। यदि आप दान नहीं दे सकते, सामर्थ्यवान नहीं है, तो आज कम से कम एक डिब्बे चूड़ी और थोड़ा सा मतलब सिंदूर आप किसी भी एक चीज़ में रख करके बांध लीजिएगा और बांध कर इसे भी आप दान दे सकते हैं, ज़्यादा चीज़ें नहीं दे सकते हैं। तो आज का दिन विशेष महत्वपूर्ण है। आज कुछ न कुछ मीठी चीज़ आप चाहे तो घर में बनाइए या बाहर से खरीद कर मंगवाइए। और ये ध्यान दीजिए कि आज माता पार्वती को भोग ज़रूर लगाना है। भोग लगाने के बाद आप अपने पूरे घर में, परिवार में कोशिश करें कि ये चीज़ आप पति को खिलाएं, बच्चों को खिलाएं, घर में जो भी है उनको खिलाइए। तो सब मिलाकर आज त्यौहार वाली फीलिंग आनी चाहिए घर में। आज घर में अच्छा भोजन बना सकती हैं जो आपके परिवार को पसंद हो, बना करके आप खिलाइए। और एक काम जो कि आपको बहुत महत्वपूर्ण है करना, वो ज़रूर करना है। आज हरी चूड़ी पूरे हाथों में पहनिए। देखिए, वैसे तो हम चार चूड़ी, कम कम चूड़ियाँ पहनते हैं, मजबूरी भी है, हम बाहर जाते हैं तो बहुत सारी चूड़ियाँ पहन के नहीं जा पाते हैं। तो आज पूरे पूरे हाथों में भरी भरी चूड़ियाँ पहनिए, हरी चूड़ी पहनिए। और दूसरा काम करिए कि आज परफ्यूम ज़रूर लगाइए, पैरों में कलर करिए, जितना हो सके मेहंदी लगाइए, जितना हो सके आज तैयार होइए। व्रत से नहीं होता है, इस तरह के कार्य करने से माता पार्वती प्रसन्न होती है, अखंड सौभाग्य का वरदान देती हैं। तो ये काम कर लीजिएगा। आज परफ्यूम ज़रूर लगाइएगा आप लोग, कोशिश करिए कि ये जो मेहंदी वगैरह है एक दिन पहले लगा लीजिए। तो जितना ज़्यादा आप तैयार हो सकें, जितना हो सके संभव हो उतना आज तैयार ज़रूर होइएगा, क्योंकि हरितालिका तीज की भांति ही ये पर्व भी है। बस होता ये है कि हम ये पर्व नहीं मनाते हैं। और आज हमारी बहनें यदि किसी भी तरह से पति पत्नी के रिश्ते में दुराव है तो आज एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ बताने जा रही हूँ, आप लोग सुन लीजिएगा। जय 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 गिरिराज किशोरी, जय महेश मुखचंद चकोरी। आप कहीं से भी गूगल कर लीजिए या फिर आपके घर में रामायण हो तो वहाँ भी मिल जाएगा। तो ये वाला स्त्रोत ध्यान से सुन लीजिए मेरी बात को। जय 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 गिरिराज किशोरी, जय महेश मुखचंद चकोरी, इसका पाठ करिएगा, दो मिनट लगता है। इससे माता पार्वती बहुत प्रसन्न होती हैं। और दोस्तों कहा जाता है कि जिस भी स्त्री के ऊपर माता पार्वती की कृपा हो गई वो तो निहाल हो गई अपने जीवन में। भोलेनाथ के समान उसे भी अपने पति का सुख, सौभाग्य और प्रेम प्राप्त होगा। तो आज का दिन छोड़िएगा नहीं। देखिए ऐसे दिनों को ना छोड़ना नहीं चाहिए, बिल्कुल जकड़ लेना चाहिए, पकड़ लेना चाहिए जितना हमसे हो सके। मान लीजिए व्रत तो हमारे तरफ नहीं होता है। अब आप लोग पूछेंगे दीदी आप व्रत रखती हैं या नहीं, पहले आप अपना बता दीजिए। तो देखिए हमारे यहाँ हरियाली तीज नहीं होती है, हरितालिका तीज होती है। तो हम तो हरितालिका तीज व्रत रखते हैं, लेकिन शुरू से मेरी आदत है कि ऐसा कोई दिन मिलता है तो मैं इस दिन को छोड़ती नहीं हूँ, भले ही व्रत रखूँ या न रखूँ, क्योंकि सुख सौभाग्य में वृद्धि कराने वाला जो भी दिन हो उसमें जितना हो सके उतना अपने नियम, अपने जो पूजा पाठ है उसको रखना चाहिए। तो वही चीज़ आपको भी बता रही हूँ, तो आप ये काम ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों। और एक चीज़ और कहना चाहूँगी, वीडियो अच्छी लगे तो खूब लाइक करिए। आपके लाइक प्रेरणा तो देते हैं, साथ साथ ऐसे ही बिल्कुल दिल से जुड़े रहने के लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हैं कि मैं जो करती हूँ वो आपको भी बताऊँ, क्योंकि ये चीज़ करने से ना जीवन में सच में पॉजिटिविटी आती है। थोड़ा सा लेट हो सकता है लेकिन आती ज़रूर है। तो दोस्तों ये नंबर जो देख रहे हैं इस पर आप मुझसे कुंडली दिखाने के लिए परामर्श कर सकते हैं। तो चलिए मिलती हूँ इस तरह की अन्य वीडियो में। धन्यवाद।